हेलो एवरीवन वेलकम माई अनदर व्लोग होप कि आप सभी ठीक होंगे स्वस्थ होंगे मस्थ होंगे मज़े में होंगे और व्लोग की शुरुआद हाँ तो आज संडे है और व्लोग की शुरुआद करीब करीब सादे नो बजे के करीब होने जा रही है आप सभी के साथ और आज नाश्ते में बनाएंगे चाई और गर्मा गर्म पकोडे और मोसम भी बरसात वाला हो रखा है जब तक हमारे चाई और पकोडे त्यार होएंगे मुझे लगता है तब तक खूब सारी बरसात आ जाएगी तो और कल के लिए बही सोरी कल हमारा व्लोग नहीं आपाया कल हम बीजी थे बहुत जादा और आज भी बड़ी कोशिश करके मैंने ये व्लोग बनाया है तो पकोडे मैं कैसे बनाती हूं मेरी दो तीन ट्रीक है जिनको मैं यूज करती हूं तो एक तो मैं जो पकोड़े बनाती हूँ उसमें कड़ी पत्ता जरूर जरूर डालती हूँ उससे बहुत अच्छे बनते हैं फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और वैसे भी कड़ी पत्ते को तो हमें यूज करना चाहिए किसी ना किसी चीज में किसी ना किसी रूप में है न यह हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा है वैसे तो खाया नहीं जाता तो ऐसे ही हमें मतलब किसी ना किसी रूप में इसको इस तरह खा सकते हैं और मित्धी दाना जैसे और आप सभी को पता है मैं ज़्यादा तर कलोंजी जो बालों के लिए जरूरी होते हैं जिनसे हमें बालों की ग्रोथ में काफी मदद मिलती है कलोंजी हो गया मेती हो गया कड़ी पता हो गया यह इस तरह की मैं चीजे यूज करती रहती हूं और जैसे मैंने यह प्राइफिन में तेल रखा था ना इसमें हींग भी डाल दिया और इसे ना फ्लेवर जो पकोड़ों कहना तो आजाएए भई आप सभी भी जिसको चाय के साथ गर्म गर्म पकोड़े खाने हैं तो यह देखिए जी पहला क्या बोलते हैं पहला पूर हमने बना लिया है तो जब मतलब बरसाथ का मौसम है बरसाथ के मौसम में चाय और गर्म गर्म पकोड़े हो जाएं तो मज़ा ही आजाता है ना तो दुपैर की दुपैर को देखेंगे फिल हाल हम अभी बस ये नाश्ते का ही इंतजाम कर रहे हैं और मुझे थोड़ा सा नमक कम लगा था तो अब मैंने इस में थोड़ा नमक डाल लिया है तो मैं बोल रही थी अभी तो हम फिल हाल नाश्ते का इंतजाम कर रहे हैं और दुपैर के भोजन में देखते हैं क्या बनाएंगे लंच में क्या बनेगा तो हो गए जी हमारे ओड़े तियार और चाई डाल लेते हैं गर्म करके इधर चाई भी बना दिया है अद्रक और इलाइची वाली किस-किस को पसंद है अद्रक और इलाइची वाली चाई तो इलाइची भी मैंने चोटे वाली नहीं डाली इसमें जो बड़े वाली इलाइची होती है वो डाली है तो डाल लेते हैं बई चाय कपों में तो फिर चलते हैं रूम में अराम से फुर्सत में बैठ के खाएंगे हैं तो इशान्थ को तो मैंने एक दो बार बीच में दे के भी आग चुकी हूँ तो वो तो चाय कम ही पीता है पर चलो खोड़े के साथ भी चाय इशान्थ के नाम की भी लेके चलेंगे जितनी उसको पीनी होगी पीले का तो आजाईए भई आप सभी भी और बरसात जैसा कि मैंने कहा था ना बरसात ये देखिए कितनी तेज वाली बरसात ये आगए का पोर्सन है और ये पीछे वाला दोनों साइड से मैंने वीडियो बनाई है थोड़ी थोड़ी और बरसात पुरी जोरों शोरों से आ रही है तो चाय पकोड़े खाने के बाद तो कीचन के हालत भी सुधार लेते हैं और कीचन को भी साफ कर लेते हैं तो ये काम भी बहुत जरूरी है जैसा कि मैं कहती हूँ कीचन साफ है तो सारा घर ही साफ है और अगर हमारी सीख साफ है तो कीचन भी साफ है तो ये थोड़ा सा पीछे लगे थे दाग दबे तो वो भी उतार दिये और गैस पे न वो थोड़ा बुश्चन वगेरा गिर गया था वो सूख गया तो उसको भी करेंगे साफ सरफ के साथ तो ये देखिए और इशान्त का हो गया ट्विशन का टाइम वो तो चला गया और हम पंखा चला के करने लगे काम क्यूंकि बाहर बरसात और पंखा चला हुआ हो ठंडी ठंडी हावा तो मस्त काम करने में मन लगता है तो सलफ गयस साफ करने के बाद फिर करेंगे बरतन साफ तो जी इस साइड से हमारी गयस साफ हो चुकी है चमक चुकी है बस अब कमी रह गई है तो कमी किस चीज़ की है कमी यह है कि अभी हमारी सीख बरतनों से भरी पड़ी है और सीख को साफ करना है बरतन साफ करने के बाद तब हमारी कीचन का काम पूरा हो जाएगा पोचा बाद में लगाएंगे पहले बस फिलहाल यही काम करते हैं बरतन वगयरा इनको एक साइड में करने के बाद हमारी कीचन जगमग जगमग चमक जाएगी न जगमग हो जाएगी तो बरतन तो मैरे साफ हो चुके हैं तो कांच के रह गये हैं इनको मैं बाद में साफ करने लगी थी क्योंकि यह फिर उपरली साइड आ जाएएंगे टोकरे में और जब ये सूख जाएंगे तो उपर से ही इनको उठाके निकाल देंगे है ना नहीं तो फिर आपको पता है मेरा या फिर इशांत का कोई ना कोई इन में से बरतन तोटी जाएगा तो इसलिए ये मैंने बाद में साफ किये और फिर निकाल देंगे इनको उपर से ही उपर और ये लाश्ट ये लाश्ट है भई यहां पर सलफ साफ हो चुकी है कपड़ा साफ हो चुका है और बस अब सिक की बारी है तो इसमें भी काहें की देरी करते हैं तो कर देते हैं इसको भी साफ ये काम भी बहुत जरूरी होता वही आना साथ के साथ हो जाए तो ठीक है नहीं तो फिर अगर रह गया तो रह गया मेरा तो यही है अगर साथ के साथ हो गया तो ठीक है नहीं फिर अगले दीन ही होता है फिर यह नहीं है कि यहां दुपैर को कर दूंगी है शाम को ना जी फिर यह एकले दिनी होता है तो केचन उपर से साफ करके सारी चमका के अब फ्लोर था ये फ्लोर करने लगी सबसे पहले तो मंदिर में कर दिया तो मंदिर में करने के बाद केचन में और केचन में करने के बाद बागी सारे रूम जितने भी हैं उन में तो यहां केचन में और मंदि में तो हाथ से ही लगा दिया और जो रूम वगेरा है उनमें हम करेंगे वाइपर से साफ क्योंकि मतलब टाइम बहुत लगेगा और इतना टाइम नहीं है कि मैं हाथ से लगाऊं वैसे ठीक है हाथ से भी लगाना चाहिए अच्छी अक्सरसाइज हो जाती है अब आप ही अक्सरसाइज की कोई जरूरत नहीं है और अपना घर का काम करने में किस चीज की शरम है न तो अपने घर का काम खुद से ही करना चाहिए और अपने मतलब अपने आप भी स्वस्त रहिए मस्त रहिए घर का काम करके तो वही है तो मुझे जैसे घूमने का तो टाइम नहीं म ब्रवक्त करने नहीं तो अपना यही इह भई तो अपने घर का काम कर लेती हूं यही मेरी अक्सर्साइज है इसी से मैं ठीक रहती हूं मुझे लगता है मैं घर के काम करने से ठीक रहती हूं स्वस्थ मस्थ हाना तो यही है अब तो काफी दिन होगे घूमना भी नहीं हो रहा है तो फिर भी चलो घूमना भी इतना जुरूरी नहीं अपना अगर डेली का हम इतना काम करते हैं तो वही हमारा घूमना हो जाता है तो टाइम नहीं मिल पा रहा है और तो उसके बाद में यहां Sofa area Sofa area के बाद मतलब दूसरे वाला जिसे हम अकसर guest room बोल देते हैं क्योंकि हम उसमें जाते नीं कभी जाते हैं तो हमारा एकी room मतलब जिसमें हम हर टाइम बैठे रहते हैं आप सभी को पता है तो उसमें सबसे बाद में जाऊंगी सबसे पहले मैं यही सोच रही थी कि पहले इदर से ही कर देती हूँ कि मुझे फिर पिछे वाली बालकनी में ही जाना है और आगे की बालकनी रहेगी है उसको मैं सबसे बाद में ही करूंगी अब जब तक कि ये अंदर से सारे साफ हो जाएंगे और पीछे वाली बालकनी वगएरा साफ करके फिर ही जाओंगी आज आगे वाली बालकनी में तो सोफा उदर से वो भी एरिया साफ हो चुका है और अब ये तो खाली पड़ा है इसमें तो मुझे बहुत ही कम टाइम लगता है वैसे तो सारे घर ही मतलब खाली-खाली से मैंने छोड रखे हैं ताकि ऐसे मतलब घूमते फिरते कोई भी समान आगे नाए तो इस तरह से समा सार वाइपर घमाओ और सारी मतलब ये साफ हो जाता है यहां से तो ये फैदा होता है चिज्जे ना भी खेर के रखो तो एक्स्ट्रा समान मैंने रखा भी नहीं है तो ये हमारा यहां से भी ये एरिया साफ हो चुका था और इशांत मैं तो सोच रही थी कि इशांत चला ग का टाइम मैडम ने चेंज कर दिया तो शाम को बुलाया है और आज चुट्टी है ना इसलिए शाम को ही बुला लिया मैं सोचा था कि चुट्टी वाले दिन शायद मैडम ने जल्दी बुला लिया पर नहीं और मुझे इस बात की खबर ही नहीं थी कि इशांत रूम में ही बै धूसरा है नहें वाला करके फीर रिलाश्ट रह जएगा हमारा बेड्रूम उधर वाला तो कल बाइ कोमेंट भी आय थे कि कल की वीडियो नहीं आई तो वही था कि कल मैं बहुत बीजी थी वीडियो नहीं बना पाई और आज भी बीजी तो थी पर मैं ने सोचा कि वीडियो तो बनानी पड़ेगी कल भी नहीं बनी थी हमारा व्लोग और आज तो हमने कोशिश कर ही ली और यहां से यह देखें मौसम अब पानी पानी हो रख़ा है पीछे खेतों में और यह है भी हमा यह नहीं पर फाल कर दैक्ब हुद्स आग्या को मे कzens olhar पासुरा क्लिए रोके वाएगा सब म 266 सेह तो यह संसरस नहीं है साफ करना पूर Kore गास करने के पाने की रखी ही है यह ती बात अब मेरे सारे काम हो चुके है फिनिश तो दुपहर का देखेंगे भई अब क्या फर्माईश करते हैं इशान तोर क्या इनको खाना है क्या नहीं खाना है जैसे ही जो बोलेंगे वही बना देंगे तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना बाई